ओम सिरी गने सायनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दस जुलाई रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन तोलाई रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आर्थिक इस्तिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ति के उदेश्यों की आज पूर्टी हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्य छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्य बनने से रहत मिलेगी आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुआद में ही अपने महत्पपून कार्यों से सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्थे में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं विध्यारतियों को भी किसी कंपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव नहें दोस्तो इस समय की की गई मेहनत के उचित परणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जिहा दोस्तो आज भागय आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंझस बहतर बनाए रखने के प्रियास करें ताकि घर परिवार में شुख शांती समर प्रदिक की प्राप्ति हो और घरेलू विकास संबभ हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तों साथ साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं दोस्तों आए के साथ साथ घर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्मपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना दिल की बजाए दिमाग से निर्नेले भविस्ते की चिंता को छोड़कर वर्तमान गति विद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदायक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक है आज कोई पेमिंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर ह हो सकती है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ केशी रहने वाली हैं दोस्तो के साथ फैमिली गेट टुगेदर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तो साथिसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने वैस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी वैतीत करें दोस्तो परिवार का वातावरण आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्ता रखना आवश्चक है साथ साथ पती-पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरण खुसनुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गतिविदियों में छोटी छोटी परिशानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा जहां दोस्तो आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पैसा वाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अन्यान व्यक्ति से अचाना की घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वेवसाइक गति विदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पैसा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्च रखता है विद्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने बाला है दोस्तो थकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रूपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक सवा मीटर लाल कपड़ा लें ज्यां दोस्तो उस सवा मीटर लाल कपड़े में आप अपने श्रद्धा के अनुशार अपने शामर्त के अनुशार गुड़ और चावल भरकर आप किसी जोतमंद को भगवान शुरदेव के समर्ण करते हुए दान करें ज्यां दोस्तो ऐसा करने मात्र शेही भगवान शुरदेव आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिसानियों का अंत करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी ज्यां दोस्तो आप इस सुपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाव प्राप्थ होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्थ हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुरदेव अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद